Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ matar Pulao की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आशा करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आएगी। matar Pulao बनाने के लिए मैंने एक कप मटर लिया है और एक कप बासमती चावल ले लिया है। इसे हम धोकर भिगो कर रख देंगे और आगे की तैयारी करेंगे। गैस पर मैंने एक भगोना चढ़ा दिया है, ऑयल डाल दिया है। ऑयल गर्म होते ही हम थोड़े काजू, एक स्टार फूल, दालचीनी का टुकड़ा, दो तेज़पत्ता, चार लौंग, चार का, चार काली मिर्च और हाफ टेबलस्पून जीरा, दो छोटी इलायची, इसका तड़का लगा देंगे। सारे चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे गरम मसाले को, जब तक इसमें से अच्छा खुशबू आ जाएगा। उसके बाद हम प्याज को ऐड कर लेंगे। तीन मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने ऐड किया है। इसे भी अच्छे से ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। दो हरी मिर्च डाला है, तीखा आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा। और सारे चीज़ों को अच्छे से भूनेंगे। और एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है, इसे भी अच्छे से भून लेंगे ऑयल में। फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखिएगा, नहीं तो मसाला जल जाएगा। अभी हम हरे मटर ऐड कर लेंगे। इसे थोड़ा मसालों के साथ अच्छे से फ्राई करेंगे थोड़े देर। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को ऐसे स्लाइसेस में काटा है। अगर आपको टमाटर डालना पसंद नहीं तो स्किप कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। जब तक थोड़ा मटर फ्राई होता है हम मसाले की तैयारी करेंगे। ऐसे फ्रेश दही ले लिया है दो बड़े चम्मच। इसी में मैं एक बड़े चम्मच धनिया पाउडर, हाफ चम्मच जीरा पाउडर और एक बड़े चम्मच गरम मसाला ऐड कर दूंगी और दही में अच्छे से मसालों को मिला लूँगी। देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से मिला लिया है दही में मैंने मसालों को। अभी हम मटर भी हमारा फ्राई हो चुका है। अभी हम दही में जो मसाला मिक्स किए थे उस मिश्रण को हम इसी में ऐड कर लेंगे और फ्लेम को लो कर देंगे और अच्छे से मसालों को भूनेंगे। अभी मैंने जो चावल भिगो के रखा था उसे ऐड कर देंगे और सारे चीज़ों को दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे ताकि चावल भी हमारा अच्छे से फ्राई हो जाए थोड़ी देर।
अभी फ्रेंड्स हम एक कटोरी चावल के लिए मैंने दो कटोरी गर्म पानी लिया है। आप ठंडा पानी भी ले सकते हैं, पर गर्म पानी डालने से ज़्यादा अच्छा होता है। थोड़ा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर लेंगे और ढक्कन लगाकर चार से पाँच मिनट तक इसे कुक करेंगे। चार से पाँच मिनट के बाद फ्रेंड्स देखिए हमारा चावल जो है हाफ कुक हो चुका है। अभी हम फिर से इसे तीन से चार मिनट तक ढक्कन लगा देंगे। टोटल चावल बनने में दस मिनट लगता है फ्रेंड्स। देखिए अभी हमारा matar Pulao एकदम रेडी है। देख सकते हैं कितना खिला खिला बना है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। ठंडियाँ आ गए हैं तो matar Pulao बनाकर एक बार ट्राई कीजिएगा। मैं अभी प्लेट में आपको सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने प्लेट में सर्व कर लिया है पुलाव को। अगर मेरा रेसिपी आप सबको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और जो चैनल पर नए हैं प्लीज़ channel ko subscribe कीजिएगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी को दिल से धन्यवाद।